अपने कस्टमर्स से, अपने यूज़र्स से, अपने फैन से एक कनेक्ट बनाने के लिए आपको तीन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, जिसमें से पहली बात यह है कि why someone is using this social media। जो social media आप चला रहे हो, ये social media समवन या पर्टिकुलर पर्सन क्यों यूज़ कर रहा है, क्या मकसद है उसका इस social media पर आने का और कंटेंट देखने का। Number 2, who is using this social media platform। जो आप प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हो, इस social media को यूज़ कौन कर रहा है? बच्चे यूज़ कर रहे हैं, यंग जनरेशन यूज़ कर रही है या थोड़े ओल्ड जनरेशन के लोग यूज़ कर रहे हैं। आपको देखना पड़ेगा कि कौन लोग इस सोशल प्लेटफॉर्म को यूज़ कर रहे हैं और किस तरीके से यूज़ कर रहे हैं, किस टाइप का कंटेंट वो कंज्यूम कर रहे हैं। नंबर 3, सक्सेसफुल लोगों का इस social media पर जो कंटेंट है वो कितनी देर से अपलोड हो रहा है, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, उसका फॉर्मेट क्या है और उसका टाइमिंग क्या है, ये बात आपको समझनी पड़ेगी और उसके अकॉर्डिंग कंटेंट बनाकर अपलोड करना पड़ेगा उस पर्टिकुलर social media चैनल पर अपने आप को ग्रो करने के लिए। देखिए, हर social media का खुद का एक बिहेवियर है और उसके अकॉर्डिंग अगर आप चलो तो आप हर बिजनेस में आगे जा सकते हो आपके कॉम्पिटिटर से। आप पहले ही वहाँ पर मार्केट बना चुके होंगे। तो इन बातों का आपको ख्याल रखना है और कोशिश ये करनी है कि आप हर चीज़ को डीपली एनालाइज कर पाए और देख पाए कि आप अपने सोशल को बिहेवियर के अकॉर्डिंग चला पा रहे हैं या नहीं चला पा रहे हैं।